Hello friends, welcome to editorial analysis by Simplified Civil Services. आज सेकेंड अगस्त को टोटल दो आर्टिकल डिस्कस करेंगे। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है landmark benchmark. Recently Supreme Court ने एक लैंडमार्क जजमेंट दिया है related to reservation of S C S T community and its sub categorisation और सब डिवीजन। बहुत इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल है और ये जो वर्डिक्ट आई है ये अपने आप में एक लैंडमार्क वर्डिक्ट है जिसके बहुत ज़्यादा फार रीचिंग सोशल जस्टिस के लिए इम्प्लीकेशन है। इसे डिटेल में समझेंगे कि क्या चेंज होने वाला है। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है a verdict on the money bill that awaits India. Recently आपके 2024 prelims में मनी बिल से रिलेटेड क्वेश्चन आया था। पिछले साल भी आपको आर्टिकल आए थे जिसमें आर्टिकल 109 को मेंशन किया गया था, वहीं से उठ के मनी बिल पे क्वेश्चन आया था। इस बार भी आज के आर्टिकल में भी 109 और 110 आर्टिकल को हम डिस्कस करेंगे। मनी बिल से रिलेटेड जो कंटेंशियस इशू है उसको समझेंगे और जो सात जज की बेंच है जिसकी आने वाली है verdict related to money bill, वो उस, उस, उससे रिलेटेड जो डिस्प्यूट है उसे भी डिस्कस किया जाएगा। अगर आपको हमारा एनालिसिस पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। अगर आपको इसकी pdf चाहिए तो आप हमारा telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। Directly Simplified Civil Service search करिए या फिर नीचे जो लिंक दी गई होगी उसमें आप मोर पे क्लिक करेंगे और वहाँ पर आपको एक डायरेक्टली लिंक मिल जाएगी, उस, उस पर आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है लैंडमार्क बेंचमार्क। ये आर्टिकल indianexpress में आया है। G S to polity mains के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, prelims के पर्सपेक्टिव से भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। सुप्रीम कोर्ट के सेवन जज बेंच ने एक लैंडमार्क जजमेंट दिया है related to sub classification of S C S T for reservation. बहुत इंपॉर्टेंट ये जजमेंट है। हम, हम लोग सब कैटेगराइजेशन की अभी तक बात किया करते थे ओबीसी के लिए और क्रीमी लेयर की हम लोग बात किया करते थे ओबीसी के लिए एप्लीकेबल है। पहली बार सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है जिसमें सब कैटेगराइजेशन, सब क्लासिफिकेशन की बात की गई है S C S T community के अंदर और क्रीमी लेयर की भी बात की गई है। सो बहुत इम्पॉर्टेंट ये आपका जजमेंट हो जाएगा सोशल जस्टिस के पर्सपेक्टिव से। शुरू करते हैं article. The seven-member bench of the Apex Court has allowed the state government to subdivide the reservation quota meant for SC, Scheduled Caste and ST, Scheduled Tribe. The court has also opened the door for identification and exclusion of the creamy layer in the SC, ST categories from the benefits of affirmative action. So, State of Punjab versus Davinder Singh case में कोर्ट ने सात जजेस की बेंच बनाई थी और कल एक लैंडमार्क जजमेंट दिया है जिसमें इन्होंने कहा है कि स्टेट गवर्नमेंट अब S C S T category के अंदर सब डिवीजन कर सकती है।
अभी तक के हमने सब डिवीज़न, सब कैटेगराइजेशन की बात ओबीसी के अंदर सुनी थी, जिसमें स्टेट गवर्नमेंट ओबीसी के अंदर सब डिवीज़न करके रखती है। लेकिन पहली बार जो है अब ये हो रहा है कि एससी एसटी कैटेगरी के अंदर भी सब डिवीज़न हो सकता है। सो इसके इम्प्लीकेशन क्या होंगे? सब कैटेगराइजेशन या सब डिवीज़न का मतलब क्या है? जैसे कि बहुत सारी कास्ट को हमने एबीसी के अंदर डिवाइड कर दिया। ये एस सी कैटेगरी की वो कास्ट है जो पिछड़ों में भी सबसे ज़्यादा पिछड़ी है, ठीक। उसके बाद रिलेटिवली कम पिछड़ी है और ये जो सबसे ज़्यादा रिजर्वेशन का फ़ायदा ले रही है। अब आप इसको कैसे जज कर सकते हैं? आप जज कर सकते हैं कि भाई सरकारी नौकरी में इस, इस कास्ट के कितने लोग हैं। जैसे कि आ, मीना की बात करते हैं। मीना जनरली आपने लिस्ट देखा होगा तो राजस्थान की एक कास्ट है जो कि एससी कैटेगरी में आती है, S S C S T category में। सो वो पर्टिकुलर कास्ट ज़्यादातर आप देखेंगे लिस्ट निकाल के तो बहुत सारे बच्चे उस पर्टिकुलर कास्ट के होते हैं। अब एक जनरेशन के लोग आईएएस बन गए, है ना, आ, मीणा कम्युनिटी के, मीणा कास्ट के। अब फर्स्ट जनरेशन बन गई, नेक्स्ट जनरेशन भी उसी रिजर्वेशन का फ़ायदा ले रही है, थर्ड जनरेशन भी। तो ऐसे में क्या होगा, जो ए और बी कैटेगरी के कास्ट के लोग हैं उनको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, वो कभी ऊपर आएंगे नहीं पाएंगे, क्योंकि जो सी कैटेगरी के जो डोमिनेटिंग हैं, है ना, जिनके पास सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जिनके पास सारे रिजर्वेशन हैं और सारे रिसोर्सेज भी हैं, क्योंकि अब ये स्ट्रॉन्ग पोजीशन सोशल और इकोनॉमिक स्टेटस में ऊपर आ चुके हैं, तो रिलेटिवली ये ही आगे बढ़ते रहेंगे रिजर्वेशन का फ़ायदा लेकर के, और ए और बी को रिजर्वेशन बिल्कुल नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर जो है सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भाई अब सब डिवीज़न किया जा सकता है ए, बी और सी में, और उसके हिसाब से आप अलग-अलग परसेंटेज में क्या दे सकते हैं, रिजर्वेशन दे सकते हैं। इसका मतलब अगर पंद्रह परसेंट टोटल है तो आप एक ए कैटेगरी को सात परसेंट दे दो, दो बी को पाँच दे दो, थ्री को तीन दे दो। तो इस तरीके से सभी को रिजर्वेशन होगा, लेकिन सब डिवीज़न होगा। जो ज़्यादा पिछड़े हैं उनको रिजर्वेशन का एक्चुअल बेनिफिट मिल पाएगा। चीज़ें क्लियर है क्या? दूसरा इसमें क्या कहा जा रहा है, ओबीसी क्रीमी लेयर, है ना। ओबीसी में क्रीमी लेयर एक कंसेप्ट होता है, तो यहाँ पर भी एससी एसटी में क्रीमी लेयर कंसेप्ट इंट्रोड्यूस करने की बात की जा रही है। ओबीसी का जो क्रीमी लेयर कंसेप्ट था 1992 में इंदिरा साहनी केस में इंट्रोड्यूस किया गया था। सो क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर के बारे में आपको जानकारी होगी। जनरली अगर आपके फादर मदर ओबी, आप लोग ओबीसी हैं लेकिन आप ए क्लास सर्विस में हैं या बी क्लास सर्विस में हैं, तो आपको ओबीसी का बेनिफिट नहीं मिलेगा। आप क्रीमी लेयर में आएंगे, आप क्रीम लेयर में आएंगे, मतलब आप ओबीसी के अंदर वो कास्ट हैं जो कि डोमिनेटिंग है और क्रीम है, इसलिए आपको रिजर्वेशन की ज़रूरत नहीं है। तो रिजर्वेशन जो कि अफर्मेटिव एक्शन है वो उनके लिए है जो पिछड़े बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि आपके पास, अ, सोशल स्टेटस भी है, इकोनॉमिक स्टेटस भी है, इसलिए आपको ज़रूरत नहीं है। सो क्रीमी लेयर ऑटोमेटिकली क्या हो जाते हैं, बाहर होते हैं रिजर्वेशन से। सो ओबीसी में ये कंसेप्ट 1992 में इंट्रोड्यूस किया गया था, एससी एसटी में ये कंसेप्ट अभी तक नहीं था, लेकिन इस जजमेंट के बाद से किसी ना किसी फॉर्म में क्रीमी लेयर के कंसेप्ट को भी इंट्रोड्यूस किया जाना है, इसलिए ये एक बहुत बड़ा लैंडमार्क जजमेंट है। चीज़ें क्लियर है क्या? एक और एग्जांपल से समझते हैं। टीना डाबी का जो केस था, बहुत कंट्रोवर्सी हुई थी उसमें। ऐसा कहा जा रहा था कि टीना डाबी के फादर मदर ब्यूरोक्रेट हैं और उन्होंने रिजर्वेशन का सहायता लेकर के, हालाँकि उनकी रैंक 1 ज़रूर आई थी, लेकिन उन्होंने prelims में, अ, जनरल का कोटा क्लियर नहीं किया था और उन्होंने रिजर्वेशन के थ्रू जो है, अ, prelims निकाला था, इसलिए उनको फाइनल जो सीट मिली थी वो रिजर्वेशन की सीट मिली थी। सो बहुत सारे लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया था कि क्या, अ, एस सी एस टी के अंदर सब कैटेगराइजेशन या क्रीमी लेयर कंसेप्ट इंट्रोड्यूस नहीं किया जाना चाहिए। क्या टीना डाबी को भी रिजर्वेशन की ज़रूरत है? उनके फादर मदर का सोशल और इकोनॉमिक स्टेटस काफ़ी ऊपर है और उनके पास भी सेम रिसोर्सेज हैं, वो भी बड़ी-बड़ी कोचिंग में पढ़ रही हैं। इवन ऐसा कुछ भी सुना था कि उनके घर में फैकल्टीज़ आया करती थी उनको गाइड करने के लिए। सो इतने ज़्यादा प्रिविलेज होने के बावजूद भी क्या आप रिजर्वेशन का यूज़ कर सकते हैं? क्या, अ, टीना डाबी को और एक मैनुअल लेबर के बच्चे को हम सेम तरीके से ट्रीट कर सकते हैं एससी कैटेगरी के अंदर? ये एक बहुत बड़ा प्रश्न उस समय उठा था और आज नहीं तो कल ये जो जजमेंट था ये आना ही था, क्योंकि कैटेगरी एससी कैटेगरी के अंदर भी हमें बहुत ज़्यादा डिस्पैरिटी देखने को मिली है। चीज़ें क्लियर है? The court much awaited judgment in the state of Punjab versus Davinder Singh case marked the conclusion of 20-year long legal struggle by state government to liberate themselves from the limit upon their power to subclassify scheduled caste. ठीक, तो जो state of Punjab versus Davinder Singh case था, जो कि, अ, सुप्रीम कोर्ट ने जिस इसी केस के अंदर ये जजमेंट दिया है, ये जजमेंट जो है स्टेट गवर्नमेंट के फेवर में है, जो 20 साल से लीगल बैटल लड़ रहे थे कि भाई हमें सब डिवीजन करने का अधिकार दीजिए। The point of contention was the correct interpretation of Article 341 of the Constitution. तो प्रॉब्लम कहाँ पर थी? आर्टिकल 341 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का प्रॉपर इंटरप्रिटेशन करने से रिलेटेड इश्यूज थे। आर्टिकल 341 में क्या कहा जा रहा है? It empowers the president to notify the list of caste to be deemed at, deemed as scheduled caste throughout the country. ठीक, तो आर्टिकल टू फोर्टी, सॉरी, 341 के अंदर, अ, प्रेसिडेंट के पास ये पावर है कि वो एससी कैटेगरी, अ, की जो कास्ट है उसको नोटिफाई कर सकता है थ्रू आउट द कंट्री। तो स्टेट गवर्नमेंट के पास किसी भी तरह की पावर नहीं है ऐसा जो है सुप्रीम कोर्ट की कई वर्डिक्ट में कहा गया है। जैसे कि 2004 में पाँच जज की बेंच थी सुप्रीम कोर्ट की ईवी चिन्नैया केस में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो शेड्यूल कास्ट होते हैं वो होमोजेनस क्लास होती है, है ना, और इसलिए उन्हें सब डिवाइड नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीज़न था वो 341 आर्टिकल का अल्ट्रा टेक्निकल व्यू था, ठीक। तो इन्होंने ये कहा था, 2004 की ये वर्डिक्ट है और 2024 में अभी जो है सुप्रीम कोर्ट की सात जज की बेंच की वर्डिक्ट आई है। चूँकि चिन्नैया पाँच जज की बेंच की वर्डिक्ट थी तो इसको अगर चेंज करना है तो हमें इससे ऊपर की जज की बेंच बनानी पड़ेगी और सात जज की बेंच ने ये जो चिन्नैया केस था इसको रिवर्स कर दिया है, वर्डिक्ट को नल एंड फाइट कर दिया है 2004 वाली को। चीज़ें क्लियर है क्या? सो, जो चिन्नैया जजमेंट था उसमें बेसिकली ये कहा गया था कि S C S T community homogeneous है, इसलिए इसमें सब डिवीज़न की बात ही नहीं होती। लेकिन जो अभी का जजमेंट है उसमें chief justice of India D Y Chandrachud ने कहा है कि S C S T category के अंदर भी बहुत ज़्यादा हेट्रोजेनिटी हमें देखने को मिलती है। और जो 2004 का जजमेंट था ई वी चिन्नैया, वो सोशल रियलिटी से थोड़ा डिफरेंट था, है ना। 2004 की अगर हम बात करें तो इकोनॉमिक डिस्पैरिटी इतनी ज़्यादा नहीं थी, लेकिन पिछले 20 सालों में इकोनॉमिक ग्रोथ बहुत ज़्यादा हुई है एस सी कैटेगरी के अंदर भी, सो डिस्पैरिटी भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और इसी कारण से आपको ये सब डिवीज़न वाली वर्डिक्ट देखने को मिली है। तो E V Chinnaiah case fail to acknowledge that the categories like schedule caste और schedule tribe are very large basket that contain social group of different status based on different traditional occupation and therefore varying degree of disadvantage, है ना। तो जो राइटर हैं वो ये लिख रहे हैं कि जो 2004 की वर्डिक्ट थी वो ये समझ नहीं पाई कि जो S C S T community होती है वो बहुत सारे सोशल डिफरेंट सोशल ग्रुप का एक समूह है। हर एक जो सोशल ग्रुप है, हर एक कास्ट है, उनका अपना ट्रेडिशन है और अपने ट्रेडिशन के हिसाब से उनके ऑक्यूपेशन है और therefore they were facing different degree of disadvantage. So हर एक को अलग डिग्री ऑफ डिसएडवांटेज फेस करना पड़ रहा है। सो, कहीं ना कहीं ये हेट्रोजेनिटी आपको कल्चरल बेसिस पे, ऑक्यूपेशनल बेसिस पर पहले से ही दिख रही थी, ये राइटर का कहना है। अब डेटा देख लेते हैं हेट्रोजेनिटी से रिलेटेड। रिसेंटली बिहार में कास्ट सेंसस हुआ था, उसी सेंसस का डेटा देखते हैं। Of every ten thousand person one twenty dhobis had decent higher education degrees, while this number was 45 for the Dusandh community and just one for the most disadvantaged Musahar community. So यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है कि अगर हम हर दस हज़ार लोग देखें, है ना, दस हज़ार धोबीज़ को देखें, दस हज़ार दुसांत कम्युनिटी के लोग को देखें और दस हज़ार मुसाहर कम्युनिटी के लोगों को लें, तो इन दस हज़ार में एक सौ चौबीस धोबीज़ कास्ट के लोग ऐसे हैं जिनके पास हाई एजुकेशन डिग्री है। यही नंबर पैंतालीस हो जाता है दुसांत के लिए और केवल वन रहता है मुसाहर कम्युनिटी के लिए। तो आपको देखने को यहाँ मिल रहा होगा कि कितना ज़्यादा डिफरेंस है एक कास्ट में, है ना। रिलेटिवली धोबीज़ यहाँ पर क्या है, बेटर ऑफ हैं, और जो मुसाहर हैं कम्युनिटी के लोग वो बहुत ज़्यादा वर्स ऑफ हैं। तो किसको ज़्यादा ज़रूरत होगी या रिजर्वेशन की, इस मुसाहर कम्युनिटी के लोगों को ज़्यादा ज़रूरत होगी। सिमिलरली तमिलनाडु के यहाँ पर बात की गई है, while Arunthathiyars were about 16% of the SC population of the state. Their presence among SC government employees were just about 0.5%. है ना। तो तमिलनाडु की एक कास्ट के बारे में बताया है जो कि एससी कैटेगरी की है, उसकी टोटल पॉपुलेशन 16% है एससी कैटेगरी के अंदर, लेकिन उन, उनका टोटल जो सरकारी नौकरी में प्रेजेंस है वो पॉइंट फाइव परसेंट है। तो पॉपुलेशन के हिसाब से भी उनको रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया जा रहा है। The common sensical The common sensical solution to this gross inequality was to divide the category in two or more subcategories and earmark separate quota for each group depending on their share in the population. Yet, attempt by the state government in Punjab, Haryana, Arunachal, Andhra Pradesh and Bihar fell foul of the court ruling. So, जो कॉमन सेंस है वो यही कह रहा है कि इन सारी कैटेगरी को सब डिवाइड करिए और सबको अलग-अलग कोटा दीजिए, उनके पॉपुलेशन के हिसाब से कोटा दे दीजिए ताकि प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन हो सके। चीज़ें क्लियर है क्या? अभी तक ये स्टेट गवर्नमेंट ने ट्राई किया, लेकिन जितने भी हाई कोर्ट थे उन्होंने 2004 का सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट का रेफरेंस लेकर के उन्हें नल एंड वॉइड कर दिया था। अब नेक्स्ट जो इशू है वो ओबीसी का है। ओबीसी फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। इसमें <clears throat> ओबीसी का क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं था, है ना। यहाँ पर जो कंटेंशियस इशू था वो 341 और सब डिवीज़न का था। ओबीसी का इशू इसमें क्वेश्चन नहीं किया गया था, लेकिन उसके बावजूद भी जो आ, सुप्रीम कोर्ट के जज हैं जस्टिस बी आर गवई, जो कि एससी कैटेगरी के ही हैं, उन्होंने इस बात को उठाया कि आ, क्या आईएएस का एससी कैटेगरी का बच्चा और एक मैनुअल लेबर का एससी कैटेगरी का बच्चा, दोनों को सेम ट्रीटमेंट किया जाना चाहिए। क्या एससी एसटी कैटेगरी के अंदर ओबीसी को इंट्रोड्यूस करने का टाइम नहीं आया है? हालांकि जो जस्टिस विक्रम नाथ हैं उन्होंने क्लैरिफाई ज़रूर किया है कि जो क्रीमी लेयर का कंसेप्ट है वो S C S T category में ओबीसी कैटेगरी से डिफरेंट होने वाला है, है ना। तो दोनों में डिफरेंस ज़रूर होगा। आ, वैसा एग्जैक्टली चीज़ें कॉपी पेस्ट नहीं की जाएगी, कुछ अलग क्राइटेरिया बनाया जाएगा, लेकिन ओबीसी वाला जो क्रीमी लेयर कंसेप्ट है वो S C S T category में भी इंट्रोड्यूस होने वाला है। सो, आने वाले समय में जो भी आपका क्राइटेरिया होगा है ना, उसके हिसाब से क्रीमी लेयर डिसाइड किया जाएगा। सरकार ये सारी चीज़ें डिसाइड करेगी। अब प्रॉब्लम क्या है इसमें? प्रॉब्लम यहाँ पर फर्स्ट ये है कि इम्प्लीमेंटेशन इशू आएगा यार, है ना। आपको एविडेंस बेस्ड पॉलिसी बनानी पड़ेगी। अब एविडेंस तो तब बनेगा जब आपका सेंसस होगा। सेंसस अभी तक हुआ नहीं है, 2026 तक के सेंसस हो तब जाके ये सारी चीज़ें हो पाएगी। उसके बाद आपको हर एक कास्ट का रिप्रेजेंटेशन कितना है ये सारी चीज़ें करनी पड़ेगी। तो प्रॉपर सेंसस करना पड़ेगा, फिर रिप्रेजेंटेशन देखना पड़ेगा, उसके हिसाब से सब डिवीजन और प्रॉपर क्राइटेरिया। सो बहुत लंबी ये प्रोसेस होने वाली है। लेकिन ओबीसी में जब हम कर सकते हैं तो फिर एससी एसटी में भी हमें ये चीज़ें करनी पड़ेगी, है ना। तो करा तो जा सकता है, थोड़ी लंबी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सरसाइज ज़रूर होगी, पैसा भी थोड़ा वेस्ट होगा, लेकिन रिजर्वेशन का फ़ायदा एकदम जो डाउन ट्रोडन है, एकदम वनरेबल कम्युनिटी है, उसको मिल पाएगा यार, है ना। अगर आप एक जनरेशन और दूसरी जनरेशन और तीसरी जनरेशन लगातार जो है एक ही कास्ट के लोग अगर उसका फ़ायदा उठा रहे हैं तो फिर जो बची हुई कास्ट है वो तो पीछे रह जाएगी, और ऐसे में रिजर्वेशन जो है हमेशा चलता ही रहेगा क्योंकि कुछ कास्ट हमेशा पीछे रहेगी। तो सारी कास्ट को इसका बेनिफिट मिलना चाहिए ताकि सभी लोग ऊपर आ सकें और सोशल जस्टिस इंश्योर हो सके। अल्टीमेटली हमारा गोल क्या है? सोशल जस्टिस को इंश्योर करना, सभी लोगों को ऊपर लेके आना जिनके पास अपॉर्चुनिटी नहीं है, और यही तो ऑब्जेक्टिव है रिजर्वेशन का, अफर्मेटिव एक्शन। चीज़ें क्लियर है क्या? ये हमारा कंप्लीट आर्टिकल था। हमारा नेक्स्ट और आज का लास्ट आर्टिकल है a verdict on money bill that India awaits. ये आर्टिकल thehindu में आया है। G S two polity mains के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, prelims के पर्सपेक्टिव से तो इंपॉर्टेंट है ही। 2024 के prelims में आपको मनी बिल के ऊपर क्वेश्चन आया था, आर्टिकल 109, 110, 110 के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था। और लास्ट ईयर भी आपको मनी बिल से रिलेटेड आर्टिकल्स आए थे जहां पर 109 आर्टिकल और 110 आर्टिकल मेंशन किया गया था। अगर आपने आर्टिकल्स अच्छे से एडिटोरियल पढ़े होंगे तो आपको वो क्वेश्चन बन जाता इस बार जो prelims में पूछा गया था। बार बार ये चीज़ें रिपीट होगी, है ना। कई बार मनी बिल का क्वेश्चन आपको पूछा गया, ऐसा नहीं है कि ये पहली बार था 2024 में जो पूछा गया, पहले भी कई बार आ चुका है और आपको आने वाले सालों में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन दिखेंगे। इस आर्टिकल में हम लोग डिस्कस करेंगे रोजर मैथ्यू केस के बारे में, उसके बाद मनी बिल की डेफिनेशन क्या है उसे समझेंगे, आर्टिकल 109 में क्या दिया है, 110, 110 में क्या दिया हुआ है। इसके अलावा जो फाइनेंस एक्ट 2017 है उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे।
इसी एक्ट के एक्ट को चैलेंज किया गया है रॉजर मैथ्यू केस में। सो ये एक्ट से रिलेटेड जो डिटेल्स हैं वो समझेंगे, क्यों चैलेंज किया गया है वो समझेंगे। इसके अलावा डॉक्ट्रिन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन समझेंगे, ये डॉक्ट्रिन क्या होती है, और आधार एक्ट जो कि मनी बिल की तरह पास किया गया था उसमें सुप्रीम कोर्ट की क्या वर्डिक्ट थी और इसी वर्डिक्ट को कैसे इस रॉजर मैथ्यू केस में चैलेंज किया जा रहा है। ये हमारा कंप्लीट आर्टिकल रहने वाला है। आर्टिकल शुरू करते हैं। सेवन जज बेंच बनाई गई है रॉजर मैथ्यू केस में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट अपनी हियरिंग शुरू करने वाली है आने वाले कुछ वीक्स में, और जो मनी बिल का कंसेप्ट है उसमें हमें और क्लैरिटी मिल जाएगी। The reference to the seven जज bench emanates out of the verdict rendered in November 2019 in Roger Mathew versus South Indian Bank Limited, in which the Finance Act 2017 was under challenge. The act, which was passed after its certification as a money bill, radically altered the authority and jurisdiction of 26 different tribunals. It abolishes some of this body, merged together other, prescribed qualification for appointment of members, and imposed various other stipulation including condition of services. So 2017 में एक फाइनेंस एक्ट लेकर आया गया था। जो फाइनेंस एक्ट लेकर आया गया था उसके थ्रू कई सारे ट्रिब्यूनल्स को मर्ज किया गया था और उसी एक्ट में ट्रिब्यूनल के जो जजेस हैं उनके अपॉइंटमेंट से रिलेटेड काफ़ी सारे प्रोविज़न थे, जैसे कि उनका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, उनकी सैलरीज क्या होना चाहिए, उनका टेन्योर कितना होना चाहिए। ये सारी चीज़ें इस फाइनेंस एक्ट के अंदर पास की गई थी और इसे as a money bill pass किया गया था। अब मनी बिल पास करने का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि ये सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जाएगा और दूसरा राज्यसभा में जाएगा ज़रूर, डिस्कशन ज़रूर होगा, लेकिन कोई अमेंडमेंट नहीं हो पाएगा। इसका मतलब सीधा-सीधा ये भी है कि आ, जो राज्यसभा है उसको बाईपास अगर करना हो तो आप कोई भी बिल को एज अ मनी बिल पेश कर सकते हैं। नाउ मनी बिल की डेफिनेशन देख लेते हैं, मनी बिल होता क्या है। Under India's constitution structure, for a bill to turn into law, it must obtain the sanction of both houses of parliament. India के कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर के अंदर अगर कोई भी बिल को लॉ बनाना है, अगर वो ऑर्डिनरी बिल है या फिर वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल है, तो उसमें दोनों हाउसेस की सहमति की ज़रूरत है। सिर्फ एक एक्सेप्शन है, वो है मनी बिल, जो कि आर्टिकल 109 में दिया हुआ है। मनी बिल से रिलेटेड जो प्रोसीजर्स है वो आपको आर्टिकल 109 में दी हुई है, जो कि इस बार prelims में यही सिमिलर चीज़ आई थी।
Uh, Article 109 allows money bills to be enacted as a law with only the Lok Sabha as approval. The Rajya Sabha may make recommendation on the bill, but any suggestion from it would not bind the Lok Sabha in any way. इसका मतलब क्या है, आर्टिकल 109 में क्लियर कट कहा गया है कि जो, अ, मनी बिल होगा उसे जो है, अ, सिर्फ और सिर्फ लोकसभा पास करेगी। इसमें राज्यसभा का रोल सिर्फ डेलिब्रेशन और डिस्कशन का होगा। अमेंडमेंट सजेस्ट किए जा सकते हैं, लेकिन ये अमेंडमेंट बाइंडिंग नहीं होंगे। अगर 14 दिन के अंदर इस मनी बिल को पास नहीं किया राज्यसभा के द्वारा तो इसे डीम्ड पास माना जाएगा और, और हो सकता है अमेंडमेंट के लिए जो है कुछ सजेशन दिए जाएं, लोकसभा में वापस जाएगा। अगर लोकसभा में बोले कि नहीं नहीं कोई ज़रूरत नहीं है इसे अमेंड करने की और सीधे प्रेसिडेंट के पास अगर भेज दिया गया तो अल्टीमेटली क्या होगा, प्रेसिडेंट उसे साइन करेंगे और ये बिल एक्ट बन जाएगा। अगर हम इस कंसेप्ट को देखें मनी बिल को, तो बेसिकली ये कंसेप्ट कहाँ से निकल के आता है, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। और जो लोकसभा है वो पॉपुलर हाउस है, है ना, वो हाउस है जहाँ पर डायरेक्टली लोग चुनकर आते हैं। राज्यसभा में लोग डायरेक्टली चुनकर नहीं पहुँचते हैं, इसलिए राज्यसभा के पास टैक्सेशन से रिलेटेड अधिकार नहीं है। और मनी बिल सोल किसका प्रेरोगेटिव है, लोकसभा का प्रेरोगेटिव है। आर्टिकल 110 में मनी बिल को डिफाइन किया गया है। It detail a list of subject including the imposition and abolition of tax. अगर टैक्स इम्पोज कर रहे हैं या अबॉलिशन कर रहे हैं तो उसे मनी बिल कंसिडर किया जाएगा। The regulation of borrowing of money, the appropriation of cash out of consolidated fund of India and any matter incidental to the specified subject. So सात आठ सब्जेक्ट उसमें अलग से दिए हुए हैं, जैसे कि अगर आप कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से एक्सपेंडिचर कर रहे हैं तो वो मनी बिल कहलाएगा। अगर आप मनी बोरो करने से रिलेटेड रेगुलेशन ला रहे हैं तो मनी बिल कहलाएगा। सो, ये सात आठ, अ, जो पॉइंट्स हैं, अगर इनमें से कोई भी एक पॉइंट जस्टिफाई हो रहा है या फिर सारे जस्टिफाई हो रहे हैं, तभी ओनली तभी इसे जो है मनी बिल कंसिडर किया जाएगा। आर्टिकल 1103 क्लॉज में क्लियर किया गया है कि जो इस लोकसभा के स्पीकर हैं उनका फाइनल से होगा और वही डिटरमाइन करेंगे कि बिल जो है मनी बिल है या नहीं है। इसे कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता, लेकिन हम जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो चैलेंज नहीं की जा सकती। एक बार डिसाइड होगा कि बिल मनी बिल है या नहीं, उसके बाद फिर उसे फर्दर आप सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को। तभी तो आधार बिल को चैलेंज किया गया था और उसे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक्सेप्ट भी किया गया था और उसके लिए रूलिंग भी दी गई थी। अब यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, अब यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो है टर्म ओनली। जो डेफिनेशन है 110 में, है ना, आर्टिकल 110 में, उसमें जो सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं उसमें ये क्लियर कट कहा है कि ये जो सब्जेक्ट दिए हैं और इंसिडेंटल मैटर, इंसिडेंटल मैटर मतलब ये सब्जेक्ट कोर होना चाहिए और एक दो मैटर और हैं, छोटे मोटे मैटर और हैं, तो उसे हम मनी बिल कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट है और डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट के लिए आपने कंसोलिडेट फंड ऑफ इंडिया से एक एक्सपेंडिचर का प्रोविज़न निकाला है, एक्सपेंडिचर का अगर आपने प्रोविज़न निकाला है कि आपने बोला कि भाई डिज़ास्टर मैनेजमेंट में आपको लोगों को इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत होती है और इसलिए एक फ़ंड बना दिया जाता है, तो fund consolidate fund of India से एक्सपेंडिचर हो रहा है, इसका मतलब मनी बिल होना चाहिए। लेकिन डिज़ास्टर मैनेजमेंट में तो बहुत सारे अलग अलग चीज़ें हैं, तो वो मनी बिल कैसे हो सकता है? तो वो फाइनेंस बिल कहलाता है अंडर आर्टिकल 117। 2015-14 के पहले जनरली ऐसे बिल फाइनेंस बिल की तरह ही पास हुआ करते थे। चीज़ें क्लियर है। लेकिन 2014 के बाद से हमने कई सारे बिलों को देखा है कि वो मनी बिल की तरह पेश किए गए हैं और उसे पास किया गया है। उसका एक बहुत बड़ा रीज़न ये था कि राज्यसभा में एनडीए को पूर्ण बहुमत नहीं था, है ना, एनडीए सरकार को, बीजेपी को पूर्ण बहुमत नहीं था। लोकसभा में तो उनको पूर्ण बहुमत था लेकिन राज्यसभा में नहीं था। इसलिए राज्यसभा को बाईपास करने के लिए इस तरीके से मनी बिल की तरह कई बिल को पेश किया गया, जिसमें आधार अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल की तरह समझाऊंगा, जैसे मैंने डिजास्टर मैनेजमेंट का समझाया। सो यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो है ओनली वर्ड का। ये वर्ड ओनली का ही इंटरप्रिटेशन इस रॉजर मैथ्यू केस में किया जाना है। नाउ फाइनेंस जो बिल था, फाइनेंस एक्ट 2017 है, उसके बारे में थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। जो फाइनेंस एक्ट है उसमें बहुत सारे चेंजेस किए, जैसे कि ट्रिब्यूनल की फंक्शनिंग में काफ़ी चेंज किया गया और ये डायरेक्टली जो जुडिशरी है उसकी इंटर इंडिपेंडेंस से रिलेटेड था। अगर आप ट्रिब्यूनल के जजेस को कितने समय तक के जो है अपॉइंट करेंगे, उनकी सैलरी क्या होगी और उनका टेन्योर क्या होगा, सर्विस कंडीशन क्या होगी, अगर आप ये सारी चीज़ें डिसाइड कर रहे हैं तो ये तो एक नॉर्मल बिल होना चाहिए। बिल्कुल सैलरी रिलेटेड प्रोविज़न ज़रूर है, लेकिन सिर्फ सैलरी रिलेटेड प्रोविज़न नहीं है और ये इंसिडेंटल मैटर नहीं है, ये बहुत बड़े बड़े बहुत इंपॉर्टेंट मैटर हैं जिसमें आप जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को अफेक्ट कर रहा है ये बिल। सो ये एक मनी बिल की तरह पेश किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए, यही एक बहुत बड़ा यहाँ पर क्वेश्चन है। सो सुप्रीम कोर्ट को यहाँ पर कोई ज़्यादा इशू नहीं होना चाहिए रॉजर मैथ्यू केस में, क्लियर कट केस है, सिर्फ एक ही प्रोविज़न है रिलेटेड टू सैलरी जो कि मनी बिल के अंदर क्वालिफाई होता है, लेकिन इसमें कई सारे एक्स्ट्रा प्रोविज़न है, तो ये फाइनेंस बिल की तरह होना चाहिए। और सुप्रीम कोर्ट को under doctrine of colourable legislation इसे स्ट्रक डाउन करना चाहिए, है ना। जो कलर कलरेबल एक्सरसाइज ऑफ पावर यहाँ पर की जा रही है किसके द्वारा, सरकार के द्वारा, उस उस डॉक्ट्रिन के अंदर इसे क्या किया जा सकता है, स्ट्रक डाउन किया जा सकता है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित किया जा सकता है। अब डॉक्ट्रिन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन होता क्या है इसे समझ लेते हैं। आपके prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है और ये मेंस में एक पॉइंट भी लिख सकते हो। इसका मतलब ये होता है कि जो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है अगर उसके पास डायरेक्टली कोई चेंज या फिर कुछ ऐसे लॉ हैं जिसको करने के पावर नहीं है, तो वो उसे इनडायरेक्ट तरीके से भी लेजिस्लेट नहीं कर सकता है। सो, ये एक लीगल प्रिंसिपल है that aims that aims to prevent the excessive unconstitutional use of legislative authority of government. ठीक, इस डॉक्ट्रिन के अंदर जो सुप्रीम कोर्ट है वो इस तरह के लॉस को क्या करती है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित करती है, जिसमें गवर्नमेंट के पास डायरेक्टली उस लॉ को बनाने की अथॉरिटी नहीं है और वो इनडायरेक्टली उस लॉ को बना रहे हैं। ये कलरेबल लेजिस्लेशन डॉक्ट्रिन होता है। सो ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएगा, इसको आपको लिखना होगा। ऐसे वर्ड्स अगर आप इस्तेमाल नहीं करेंगे प्रॉपर तो फिर आपको उतने अच्छे नम्स नंबर नहीं मिलेंगे। ये टर्मिनोलॉजी आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी कि इस रॉजर मैथ्यू केस में ये डॉक्ट्रिन का यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट क्या है, आधार एक्ट के बारे में बात करते हैं। Aadhaar act as a money bill की तरह पास हुआ था। आधार एक्ट में सुप्रीम कोर्ट ने जो है वर्डिक्ट दी थी, पाँच जज की बेंच बनी थी और आधार एक्ट को एज अ मनी बिल जो है आ, पास किया गया था और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इसमें कुछ गलत नहीं है, ये जो है क्वालिफाई होता है as a money bill. Justice A K Sikri, जिन्होंने मेजॉरिटी ओपिनियन दिया था, जिन्होंने मेजॉरिटी ओपिनियन का जजमेंट लिखा था, उन्होंने कंक्लूड किया था कि section seven of the Aadhaar act concerned subsidies, benefit and services for which expenditure was to be incurred from Consolidated Fund of India and law met the condition of uh, money bill. So जो सेक्शन सेवन है आधार एक्ट का, उसमें जो प्रोविज़न है वो सब्सिडी से रिलेटेड है कि सब्सिडी दी जा रही है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र किया जा रहा है और उस उसके लिए जो है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से एक्सपेंडिचर करने की ज़रूरत है और चूँकि ये प्रोविज़न डायरेक्टली मनी बिल से रिलेटेड है इसलिए आधार एक्ट मनी बिल की तरह uh, जो है पास किया जा सकता है, क्वालिफाई हो सकता है। बट पाँच जज की बेंच ने जो चीज़ें नोट नहीं की थी वो ये थी कि इसमें कई सारे ऐसे प्रोविजंस हैं जो कि मनी बिल के अंदर नहीं आते हैं। This ranged from enrolment to the scheme based on demographic and biometric information, obtaining of consent from individual before information was collected, to the creation of offences and penalties and the establishment of statutory authority to administer the process. So Aadhaar Act के अंदर UIDAI बनाया गया एक स्टैट्यूटरी बॉडी। ऑफेंसेस क्या-क्या होंगे, पेनाल्टीज़ क्या-क्या लगेगी, ये प्रोविजंस दिए गए। इसके अलावा इंडिविजुअल से कंसेंट लेने के प्रोविजंस थे, बायोमेट्रिक रिलेटेड डेटा और डेमोग्राफिक डेटा उनसे मांगा जाना था। सो ऐसे कई सारे प्रोविजंस थे आधार एक्ट में जो कि मनी बिल के अंदर नहीं आते हैं, क्वालिफाई नहीं करते हैं। और ये इंसिडेंटल मैटर नहीं है, ये अपने आप में बड़ा मैटर है, प्राइवेसी से रिलेटेड मैटर है। लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आधार जो बिल है वो मनी बिल की तरह क्वालिफाई हो सकता है। 2019 में ऐसे ही एक और एक्ट बनाया गया था, prevention of money laundering act 2002। इसमें कुछ अमेंडमेंट्स किए गए थे और इसे भी एज अ moneybill की तरह पास किया गया था। इसमें जो अमेंडमेंट्स किए गए थे वो देखने लायक हैं, जैसे कि डेफिनेशन चेंज करी गई थी of what constitute proceeds of crime. इसके अलावा जो ईडी है उन्हें बहुत सारी पावर दी गई थी related to arrest, attachment, search and seizure. So ये पीएमएलए एक्ट को भी moneybill की तरह पास किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने, अ, Vijay Madan Lal Chaudhary versus Union of India 2022 case में इस अमेंडमेंट को अपहेल्ड किया था, लेकिन इस बिल को, इस एक्ट को एज अ moneybill जो है पास किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए, ये ओपन रखा था और कहा था कि जो सेवन जज बेंच का रिजल्ट आएगा उससे डिसाइड होगा कि ये वाला जो आपका पीएमएलए फाइनेंस एक्ट है ये as a moneybill qualify होगा या नहीं होगा। रिसेंटली डी वाई चंद्रचूड़ जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, उन्होंने इस इशू में अपने कुछ ऑब्जर्वेशंस दिए हैं। उन्होंने कहा है कि Rajya Sabha is an indispensable constitutive unit of the federal backbone of constitution. उन्होंने क्या कहा है कि राज्यसभा बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट है, फेडरल बैकबोन है हमारे संविधान की। Potential differences between the two houses of the parliament can not be resolve by simply, simply ignoring the Rajya Sabha. अगर कोई डिफरेंसेस हैं दो हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट में तो आप उसको इस तरीके से रिजॉल्व नहीं कर सकते कि आप उन्हें बाईपास ही कर दीजिए, आप जो है बिल को moneybill की तरह पेश करिए, आप इग्नोर नहीं कर सकते राज्यसभा को। In a federal polity such as ours, the efficacy of constitutional body created to subserve the purpose of deliberate dialogue can not be defeated by immunising from judicial review the decision of speaker to certify a bill as a moneybill. ठीक, तो उन्होंने ये कहा था कि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, है ना, उसकी एफिकेसी यहाँ पर क्वेश्चन, क्वेश्चनेबल है, इसलिए, अ, जो लोकसभा में स्पीकर का डिसीज़न है उसे चैलेंज किया जा सकता है। ये ऑब्जर्वेशन को आपको लिखना होगा, ये आपके लिए है ना, आपके मेंस के आंसर के लिए इंपॉर्टेंट है। जो आपके चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो भी चीज़ें बोलते हैं, है ना, आप उसे एज इट इज़ रट लेते हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं भी रट पाते हो, उसके जैसे थोड़ा बहुत भी लिख पाते हैं अपन, है ना, उसके, उसका क्रक्स भी लिख पाते हैं, तो भी अपने आप में अपने को काफ़ी नंबर मिल सकते हैं। सो यहाँ पर ये कहने की कोशिश की जा रही है कि अगर हम, अ, एज अ moneybill पास करते हैं तो हम कहीं ना कहीं राज्यसभा को बाईपास कर रहे हैं और ये एक क्वेश्चनेबल चीज़ है, specially in a federal, uh, in a federal polity like ours, है ना। हम लोग भले ही क्वासी फेडरल बोल सकते हैं अपने आप को, लेकिन पिछले सत्तर सालों में जो फेडरल ऑटोनॉमी है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, फिस्कल फेडरलिज्म बढ़ा है, और ओवरऑल फेडरलिज्म देखें तो ये एक बेसिक स्ट्रक्चर भी है। तो कब तक के सरकार जो है इस तरह की प्रैक्टिस को कंटिन्यू करती है, क्या सुप्रीम कोर्ट सेवन जज की बेंच में डिसीज़न ले पाएगी और इस तरह की प्रैक्टिस को रोक पाएगी, ये आने वाले हफ्तों में हमें पता चलेगा। ये हमारा पूरा आर्टिकल था। होपफुली ये आर्टिकल आपको पूरी तरीके से क्लियर हो गया है। That's it for today. Thank you and enjoy your day.